हेलो फ्रेंड्स, आज बनाने जा रही हूँ murmura namkeen. तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए मुरमुरा। तो ये मैंने मुरमुरा लिया है, इसे परमल भी कहते हैं। तो हमें मुरमुरा ले लेना है और मखाने ले लेंगे हम, और मूंगफली लेना है। इसके अलावा इसे मूंगफली लेना है और नारियल को बारीक बारीक काट लेना है इस प्रकार से। तो ये मैंने नारियल ले लिए हैं। राई बघार के लिए चाहिए। और ये मैंने पिसी हुई शक्कर ली है, जिसे शुगर पाउडर और करी पत्ता लेने हैं। और अब सबसे पहले मैंने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है और उसमें एक चम्मच तेल डाल दिया है। और सबसे पहले हमें मखाने को इसमें सेक लेना है, भून लेना है इस प्रकार से। और धीमी आंच रखनी है ताकि ये क्रिस्पी सिके और इस प्रकार से इन्हें सेक लेना है। तो ये देखिए मखाने सिक चुके हैं, ब्राउन कलर आ गया है उनका। इन्हें दबाकर चेक कर लेना है। और अब इसमें राई से मैंने इसमें बघार लगा दिया है। और उसके बाद सबसे पहले नारियल डाल लेंगे और नारियल को ब्राउन होने तक तल लेंगे। और इसे बाहर अलग निकालने की ज़रूरत नहीं है। भूनने के बाद हम इसी में सब सब चीज़ों को एक के बाद एक डालते जाएंगे। तो अब मैंने ये मूंगफली डाल दी है और इसे भी भून लेना है अच्छे से। और मैंने गैस की फ्लेम मीडियम रखी है, मीडियम से भी थोड़ी कम ही रखी है। और इस प्रकार से इसे भून लेंगे। तो देखिए मूंगफली अब भून चुकी है। तो अब मैं इसमें करी पत्ता डाल रही हूँ और करी पत्ता को भी क्रिस्पी होने तक भून लेना है ताकि वो नरम ना रहें। नरम पत्ते रहेंगे तो वो ख़राब होने का चांस रहता है। तो इसे थोड़ा सा क्रिस्पी होने तक भून लेंगे। और अब इसमें मैंने ये हल्दी डाल दी है और अब इसमें मुरमुरा को डाल देंगे। और मुरमुरा को मीडियम फ्लेम पे ही धीमी आंच पे यानी कि और धीरे धीरे इस प्रकार से चलाते हुए इसे भून लेना है ताकि ये क्रिस्पी हो जाए। पूरा मुरमुरा जो है बिल्कुल क्रिस्पी आ जाएगा और तब इस नमकीन का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इस प्रकार से इसे कम फ्लेम पे सेक लेना है। अब इसी में मैंने ये मखाने भी मिक्स कर दिए हैं। इसे तो मैंने पहले ही तल लिया था। इस प्रकार से इसे कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे ताकि ये मुरमुरा जो है नीचे से जले नहीं और बढ़िया क्रिस्पी हो जाए, सब तरफ बराबर से सिक जाए। अब इसमें मैंने ये लाल मिर्च पाउडर मिला दिया है। आप चाहें तो इसको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने बहुत कम मिर्च डाली है। तो इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से।
और अब मैं इसमें डाल रही हूँ ये sugar पाउडर। तो दो चम्मच मैंने इसमें sugar पाउडर ऐड कर दी है और इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये सारे इंग्रेडिएंट्स को गरम कढ़ाई में, जब गरम रहती है कढ़ाई, उसी समय पे मिलाना है ताकि ये सभी अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो इसी टाइम पे इन्हें मिलाते जाना है। तो अब मैं इसमें मिला रही हूँ ये काला नमक। काला नमक से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। अगर आपके पास काला नमक उस समय उपलब्ध ना हो तो आप सफ़ेद नमक भी डाल सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इस प्रकार से मिला लेंगे और इसके बाद इसे चेक कर लेंगे कि ये क्रिस्पी आया है या नहीं। दबाकर इस प्रकार से देख लेना है और ये क्रिस्पी हो चुका है। तो लीजिए, murmura namkeen बनके तैयार है। वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।